आज हम शुरू करते हैं Lumion का फाइनल इंटरफेस के Lumion इंस्टॉल करने के बाद हम इसको रन कैसे कर सकते हैं। अभी हमने Lumion 10.0 को वर्किंग कर रहे हैं। अच्छा, मुझे इशू थोड़ा इशू ये आ रहा था कि जब भी मैं Lumion को ऑन कर, करता हूँ तो छोटा सा रैंडम सा मैसेज शो हो जाता है मेरे पास ना, ये मतलब इसके इंस्टॉलेशन फाइल में, क्योंकि हम ज़ाहिर बात है हम पायरेटेड सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं तो पायरेटेड सॉफ्टवेयर के लिए थोड़ा सा इश्यूज आते हैं। तो इसका सोल्यूशन जो था कि हमने जो पैच किया था वो हमें हर बार ऑन करने पर दोबारा लगाना पड़ेगा, और जब भी आप इसको ऑन करेंगे Lumion को तो आप पैच को दोबारा पेस्ट कर लो तो Lumion चलता रहेगा। तो मैं प्रोग्राम फाइल Lumion 10.0, इसके अंदर मेरे पास ये फिक्स फाइल थी उसकी, इसको हम एक्सट्रैक्ट करते हैं। एक्सट्रैक्ट कर लिया, यस, ये फोल्डर बन गया। इस फोल्डर के अंदर तीन फाइल्स आएंगी, इन तीनों फाइलों को हमने कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देना। Lumion ऑलरेडी ऑन है। अच्छा, हमने एंटीवायरस ऑफ रखना अपना, वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन में जाके, क्योंकि पैच और क्रैक वगैरह जब एंटीवायरस ऑन होगा तो ये वर्किंग नहीं करते। ओके, ऑन हो गया। अब हमने Lumion 10 ये इस फाइल को ऑन करना है, राइट क्लिक किया, ओपन, और ये फर्स्ट जो आइकन बना हुआ है फोल्डर, इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा Lumion स्टार्ट हो जाएगा। तो हर बार इंस्टॉल करने से पहले अभी तो मुझे यही सोल्यूशन नज़र आया कि अगर 10.0 आप यूज़ करना है, हाँ अगर आप 9 और 9.5 यूज़ करेंगे तो उसके उसमें ये इश्यूज़ नहीं है कि हम बार बार पैच लगाएं, बार बार क्रैक लगाएं। वो एक बार क्रैक लगा लिया, पैच लगा लिया तो वही थ्रू आउट चलता रहेगा, ठीक है। अच्छा चलें, अब Lumion का थोड़ा सा इंटरफेस समझ लेते हैं। अभी थोड़ा सा इशू मुझे जो फेस करना पड़ रहा है, मेरे पास क्योंकि सिस्टम अभी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो लैपटॉप मेरी एट जी बी रैम है, तो एट जी बी रैम ये थोड़ा स्लो चलता होता है। इसकी मिनिमम जो रिकमेंडेड रैम है वो सोलह जी बी है।
ओके, मैं लास्ट टाइम ऑन किया था तो मैंने ऐसे ही उसे मतलब लैपटॉप में स्टक होगा, बंद हो गया या वैसे रिस्टार्ट हो गया, तो ये कह रहा है उसे डिस्कवर करना या नहीं करना, रिकवर करना या नहीं, मैं डिस्कार्ड कर देता था। अच्छा, अब मैंने अभी पैच लगाया इसलिए ट्रायल सेवन डेज ही रहेगा, मतलब जब भी आप उसको ट्रायल पैच लगाएंगे तो सेवन डेज ही चलता रहेगा। मतलब ये, ये टेंशन ही नहीं कि आपने सात दिन बाद ख़त्म हो जाएगा, ये थ्रू आउट चलता जाएगा। तो कंटिन्यू ट्रायल करते हैं और ये हमारे पास फर्स्ट इंटरफेस आ गया Lumion 10.0 का। ओके, अच्छा, इसमें सबसे पहले हम देख लेते हैं बेंचमार्क को। ये आपके कंप्यूटर स्पीड लिखा होता है, यहाँ पर लिखा हुआ है व्यू बेंचमार्क रिजल्ट, मतलब कि आपका कंप्यूटर की अभी सूटेबिलिटी क्या है कि Lumion या कोई भी सॉफ्टवेयर कितने परसेंट इसको प्रोसेस सही करेगा। अभी मेरे लैपटॉप में 18% वर्किंग फाइन है, यानी कि इसके लिए ग्राफिक कार्ड, मेरी ग्राफिक मेमोरी जो है वो 4.1 ओके है। बाकी प्रोसेसर, प्रोसेसर इतना इशू नहीं है क्योंकि वैसे आई सेवन सेवन जनरेशन ही है, लेकिन क्योंकि ये कैलकुलेशन करता है टू पॉइंट गीगा हर्ट्ज़ के लिहाज से, तो इसलिए शो कर रहा है। मेजर जो इशू में नज़र आ रहा है वो एक सिस्टम मेमोरी का आ रहा है कि मेरे पास आठ जी बी है, इसकी जो मिनिमम रिकमेंडेड है वो सोलह जी बी है। और नेक्स्ट इशू जो आ रहा है वो जी पी यू का आ रहा है कि मेरे पास लैपटॉप के साथ G P U two G B का लगा हुआ है जो मतलब not enough है। ठीक है, तो आप जब भी इंस्टॉल करेंगे पहले चेक कर लेंगे आपके लैपटॉप में क्या चीज़ रिक्वायर्ड है वर्किंग के लिए। ओके, बैक करते हैं। उसके बाद बेसिकली Lumion का काम क्या होता है कि Lumion एक रेंडरिंग सॉफ्टवेयर है कि इसका काम यह है कि जब आपने कोई भी मॉडल बनाया हुआ है उसको आपने डे डे नाइट या किसी भी लिहाज से अच्छा शो करवाना है तो वो ऑप्शन इसमें अवेलेबल है। ठीक है, तो अभी एग्जाम्पल पे काम करना, एग्जाम्पल पे कर सकते हैं हम कि एग्जाम्पल में इन्होंने कुछ प्री सेट पहले से बनाए रखे हुए मॉडल्स अपने हमारे आपके लिए, किसी पे क्लिक करेंगे वो लोड हो जाएगा। हम एग्जाम्पल में नहीं करते, हम फिलहाल न्यू पे कर लेते हैं, न्यू प्रोजेक्ट, और मैं एक ब्लैंक प्लेन स्क्रीन पे काम करते हैं स्टार्ट। तो प्लेन स्क्रीन में क्या होगा, एक अर्थ बनाई होगी, मतलब लॉन्ग वाइल अर्थ है और एक स्काई बना हुआ है। हम कोई भी चीज़ स्काई में कहीं भी जगह रख सकते हैं। इसकी बाउंड्री की लिमिट नहीं है कि आप इतने स्क्वायर फीट जा सकते हैं, मतलब आप पूरी सोसाइटी में सोसाइटी बना सकते हैं, सिटी सिटी बन सकता है, तो हर चीज़ अवेलेबल है इसके अंदर। ओके, अच्छा, अब स्क्रीन में हम देख बटन देख लेते हैं। आपके माउस का राइट क्लिक जो होता है, अगर राइट क्लिक प्रेस करके आप डाउन की तरफ आएंगे तो ये आप कैमरे का एंगल डाउन की तरफ मूव कर रहे हैं, यानी कि आप राइट क्लिक करके आप आपकी तरफ जाएंगे तो कैमरे के एंगल आपकी तरफ मूव कर रहे हैं। पहला camera angles है, उसके बाद जो मिडल होता है, बॉल होती है आपकी माउस की, उसको अगर आपकी तरफ लेके जाते हैं तो आप जूम इन कर रहे हैं, और डाउन की तरफ लेके जाएंगे तो जूम आउट कर रहे हैं। ठीक है, ओके, ठीक है। और इसमें भी लेफ्ट में भी कोई काम नहीं करेगा आपका क्लिक, क्योंकि लेफ्ट बस ये सिलेक्शन के लिए होता है, यानी कि राइट क्लिक आपका एंगल मूव कर रहा है और मिडल बटन जो है आपके पास Zoom in/out के लिए यूज़ कर रहा है। ओके, अब हम कोई भी चीज़ को ड्रा करना उसको बनाना शुरू करते हैं। एक चीज़ होता है कि हम इंपोर्ट करें जो हमारे पास मॉडल बने बनाए हैं कि हमने मैक्स में, माया में या स्केचअप या किसी भी थ्री थ्री डी सॉफ्टवेयर के अंदर हमने कोई मॉडल बनाया हुआ है, उसको लेके आए, उसकी रेंडरिंग करें। या कुछ इन्होंने प्रीसेट मॉडल बना के रखे हुए हैं हमारे लिए कि हम उनको यूज़ करते हुए काम कर सकते हैं। मतलब बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो स्ट्रक्चर काम करते हैं, इंटीरियर डिज़ाइन करते हैं, वो इन्हीं मॉडल के ज़रिए अपना मुकम्मल इन्वायरमेंट क्रिएट कर लेते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल हमने कोई भी चेयर लेके आनी है इंडोर के लिए, क्लिक करते हैं तो इंडोर में आपको सारी ऑप्शन आ जाएंगी कि चेयर, टेबल, ग्लास, ठीक है, प्लम्बर, हर चीज़ अवेलेबल है कि आप जिस पर क्लिक करेंगे उसके ऑब्जेक्ट्स बन सामने आ जाएंगे। मतलब किसी ऑब्जेक्ट को लगाना होगा तो आप, मैंने फॉर एग्जांपल मैंने लैपटॉप रखना है, लैपटॉप क्लिक किया, क्लिक करने के बाद जस्ट मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। तो मैंने क्या किया, एक ऑब्जेक्ट पकड़ा, उस ऑब्जेक्ट को उठा के यहाँ पर ड्रैग कर दिया। उसके बाद अभी इन ऑप्शन की बात कर लेते हैं स्टार्ट में। नंबर वन प्लेस है कि अभी हमने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया है तो हम प्लेस कर रहे हैं। अच्छा, प्लेस की भी तीन टाइप्स नीचे लिखी हुई हैं, एक सिंगल प्लेसमेंट है, एक मैस प्लेसमेंट है। मैस में क्या होता है कि आप एक टाइम पे मल्टी चीज़ें ट्रैक करें। जैसे मैं क्लिक करता हूँ कि मैंने वन क्लिक करने के बाद अब मुझसे नेक्स्ट पूछेगा कि नेक्स्ट आपने किस डायरेक्शन में इसकी मल्टी आइटम्स बनानी है। मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ थोड़ा सा आगे जाके, अब मेरे सामने मल्टी आइटम्स आ गई। उसके बाद यहाँ ऑप्शन होती है नंबर ऑफ आइटम्स, अभी बाय डिफॉल्ट पाँच आइटम्स हैं, मैं कम भी कर सकता हूँ इसको, ठीक है, थ्री हो गया। अब मैं ऐसे बढ़ा भी सकते हैं हम इसको टेन, ठीक है, लेकिन हम इसको आइडियल फाइव तक रखते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट डायरेक्शन है इसकी कि मैश प्लेसमेंट में सबकी डायरेक्शन आपने लेफ्ट टू राइट किस तरह मूव करना है। ठीक है, ये बैक साइड आ गया, मैं इसको फ्रंट साइड में ले जाता हूँ। ठीक है, ओके।
कोई रैंडम डायरेक्शन इसके ऊपर ये होता है कि आपके पास हर लैपटॉप की जो डायरेक्शन होगी वो डिफरेंट आएगी, रैंडम में आएगी, ठीक है। ओके, नेक्स्ट अभी आपको सबका जो गैप है वो इक्वल है। अगर मैं इसको गैप बढ़ाना चाहता हूँ, इसको रिवियन गैप कर लेता हूँ कि किस, किसी में गैप ज़्यादा आ जाएगा लैपटॉप में, कहीं में कम आ जाएगा गैप, ठीक है। अब इन दोनों में गैप अवेलेबल है, इन दो ऑब्जेक्ट में गैप अवेलेबल ही नहीं है। फिर थोड़ा सा गैप अवेलेबल है, नेक्स्ट थोड़ा सा गैप अवेलेबल है, फिर रैंडम गैप है, कहीं भी ज़्यादा कहीं में कम, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अभी ये एक ही लाइन में शो हो रहे हैं। अगर मैं चाहता हूँ कि ये मतलब एक आगे जाए, एक थोड़ा नीचे आ जाए, एक ऊपर आ जाए, रैंडम स्पेसिंग शो हो कि ऊपर नीचे अलग अलग शो हो जाए, तो उसलिए मैं रैंडम ऑप्शन को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। मैं मैं जूम आउट कर लेता हूँ। अब अब ये रैंडम है, तो इसकी कोई भी लिमिट नहीं है कि दाएं बाएं शो हो रहे हैं, ठीक है। तो ये थी प्लेसमेंट, ठीक है। तो।